nagpur विधान परिषद चुनाव के रंग देखने लगे हैं। nagpur विधान परिषद में इस बार एक ही विचारधारा पर चलने वाले आमने सामने चुनावी मैदान में है। nagpur के विधान परिषद चुनाव अब प्रतिष्ठा का विषय बन गया है। कभी एक ही पार्टी में काम करने वाले अब चुनावी मैदान में आमने सामने है। भाजपा की ओर से पूर्व मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले को मौका दिया गया, तो वहीं कांग्रेस ने भाजपा के मगर अब कांग्रेस निवासी छोटू भोयर को मौका दिया है। अब इस चुनावी मैदान में कांग्रेस और भाजपा आमने सामने दिखाई देंगे। चुनाव कोई भी हो, उम्मीदवार की ओर से अपनी अपनी रणनीति बनाई जाती है। इस चुनाव में भी रणनीति बनाई जा रही है। अब हम आपको थोड़ा पीछे ले जाते हैं। कुछ दिनों पहले ही दोनों उम्मीदवारों ने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए। नामांकन पत्र दाखिल करने के बाद नामांकन के साथ लगाए गए कागजों की जांच चुनाव आयोग प्रभारी करते हैं। 24 नवंबर को सभी उम्मीदवारों के कागजों की जांच की गई। इसमें कांग्रेस के उम्मीदवार छोटू भोयर ने भाजपा के उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले के कागजों में खामी निकाली। भोयर का कहना था कि बावनकुले कोराड़ी मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष है। इस बात पर बावनकुले के वकील ने कहा कि ये पद उन्हें शासन ने नहीं दिया है। इस पद के लिए ट्रस्टी ने उन्हें बहुमत से चुना है, इसलिए कानून के अनुसार शासन इस पर आक्षेप नहीं ले सकती। वकील के इस बयान पर चुनाव प्रभारी ने भोयर का ये दावा ठुकरा दिया। भोयर ने फिर एक खामी निकाली। उनका कहना था कि बावनकुले के पुत्र गारमेंट कॉन्ट्रैक्टर है। इस पर वकील ने जवाब दिया कि इसके लिए उम्मीदवार कॉन्ट्रैक्टर को होना नहीं चाहिए और बावनकुले उनके पुत्र के कंपनी में सदस्य नहीं है। भोयर का यह दावा भी चुनाव प्रभारी ने ठुकरा दिया। ऐसा नहीं कि इसे साबित करने के लिए भोयर को समय नहीं दिया गया। भोयर को चुनाव प्रभारी ने एक घंटा दिया था, मगर वे कुछ भी साबित न कर पाए। मगर चुनाव प्रभारी के इस निर्णय से एक सवाल निर्माण होता है कि ये समय जिसके कागजों में खामियां निकली है उसे देना चाहिए या फिर जिसने खामियां निकाली है उसे देना चाहिए। बहरहाल भोयर का ये शस्त्र व्यर्थ गया। चुनाव आयोग ने बावनकुले को क्लीन चिट दे दी है। चुनावी माहौल तो अब शुरू हुआ है, आगे ये देखना होगा कि और कितने शस्त्र कौन से उम्मीदवार निकालते हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur.